पिछले छः महीने में ये लिटरली तीसरी बार हो रहा है कि china ने भारत को मार्केट एक्सेस के लिए बेग किया है। रिसेंटली जब china के द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को उनके तीसरे कार्यकाल के लिए बधाई दी गई, उसी समय china की फॉरेन मिनिस्ट्री ने एक बार फिर से इस मुद्दे को सामने उठाया। उन्होंने यहाँ पर कहा that we hope that India will fully understand the mutually beneficial nature of China India economic and trade cooperation, and साथ में उन्होंने कहा कि we seek कि india हमारे लिए एक फेयर, एक ट्रांसपेरेंट और एक नॉन डिस्क्रिमिनेटरी बिजनेस एनवायरनमेंट को भी तैयार करे, सो that जो china की कंपनियां हैं वो भारत में आकर के निवेश कर सकें और भारत में आकर के ऑपरेट भी कर सकें। लेकिन दोस्तों वेरी वेरी डिप्लोमेटिकली india ने इस चीज़ का यहाँ पे जवाब दिया है। india ने साफ साफ बोल दिया है कि देखिए, नॉर्मलाइजेशन ऑफ टाइज जो हैं वो china के साथ केवल म्यूचुअल रिस्पेक्ट, म्यूचुअल इंटरेस्ट और म्यूचुअल सेंसिटिविटी के आधार पर ही होगा। एंड ये india का भी स्टैंड वही रहा है। india ने बेसिकली इनडायरेक्ट तरीके से ये कहा है कि जब तक जो बॉर्डर पे चल रहा जो गतिरोध है, जो बॉर्डर पे चल रहा जो डिस्प्यूट है, जब तक कि वो सॉल्व नहीं होता है तब तक हम लोग यहाँ पे china के साथ जो अपने संबंध हैं उनको नॉर्मलाइज नहीं कर सकते हैं। बात करेंगे इस पूरी स्टोरी के बारे में, क्यों आखिरकार बार बार china इस तरीके से india को बैक कर रहा है, क्या china को यहाँ पे नुकसान हो रहा है एंड india की इस पूरी चीज़ को लेकर ऑफिशियल गवर्नमेंट पॉलिसी क्या है, उसको भी समझने का प्रयास किया जाएगा। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल्स के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। ऑल राइट, सो आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड यहाँ पे समझा देता हूँ। हम वापस चलते हैं सन दो हज़ार चौदह में। उस समय china की टोटल इन्वेस्टमेंट जो भारत में थी वो कुछ बहुत ज़्यादा नहीं थी। अगर आप देखें तो ये आंकड़ा लगभग लगभग एक पॉइंट छह बिलियन डॉलर के आसपास था। लेकिन दोस्तों आने वाले तीन से चार सालों में ये इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ गई और एक समय ऐसा आया था कि china की टोटल इन्वेस्टमेंट भारत में कम से कम आठ बिलियन डॉलर हो चुकी थी। और इसमें भी कुछ कुछ एक्सपर्ट्स तो ये कहते थे कि china अपना बहुत सारा निवेश जो है वो भारत में सिंगापुर और दूसरे साउथ ईस्ट एशिया के देशों के थ्रू भी कर रहा है, उसको हमने इस फिगर में अकाउंट भी नहीं किया है। और यहाँ पर भी आप देखिए अलग अलग यहाँ पे एस्टिमेट्स हैं जो कि बताते हैं कि मिनिमम से मिनिमम अगर हम लोग china की इन्वेस्टमेंट भारत में माने तो लगभग आठ बिलियन डॉलर का निवेश यहाँ पर हो चुका है। लेकिन दोस्तों हुआ क्या, दो हज़ार बीस में हम सभी जानते हैं गलवान वैली में जो प्रॉब्लम आई थी, वो प्रॉब्लम के इमीडिएटली आने के बाद इंडिया ने अपनी china को लेकर जो इन्वेस्टमेंट पॉलिसीज़ थी, china से आने वाला जो भी पैसा था उसको लेकर अपना शिकंजा बहुत ज़्यादा कस दिया था। इंडिया ने साफ साफ बोला कि china की जो कंपनियां हैं उनका भारत में उस हिसाब से स्क्रूटिनाइजेशन होता ही नहीं है जैसे कि china की कंपनियों का पश्चिमी देशों में होता है, और हमने अभी तक इन चीज़ों को लेकर कभी भी कोई बहुत बड़ा रेड फ्लैग रेज नहीं किया, लेकिन अब हम लोग ऐसा नहीं करने वाले हैं। इसी के चलते इंडिया ने सबसे पहले तो क्या किया, china की जो बड़ी बड़ी ऑटो कंपनीज थी जिनका नाम है बी वाई डी, जिनका नाम है ग्रेट वॉल मोटर, इनसे आने वाली जो इन्वेस्टमेंट्स थी इनके ऊपर एक बार के लिए रोक लगा दी। लेकिन जो सबसे बड़ा झटका china को मिला था that was in the month of April twenty twenty, जब भारत ने सडनली अपनी जो F D I policy है उसको स्पेसिफिकली china को टारगेट करते हुए सडनली चेंज कर दिया, सडनली ट्रांसफॉर्म कर दिया। F D I policy में भारत ने क्या कहा, देखिए एफ डी आई हम सभी जानते हैं कि भारत में अगर कोई भी देश एफ डी आई लेकर आता है तो उसको दो मोड्स हैं जिसके माध्यम से एफ डी आई हो सकती है। एक होता है ऑटोमेटिक रूट और दूसरा होता है गवर्नमेंट रूट। जो तो होता है ऑटोमेटिक रूट, वहाँ पर तो कंपनीज और कंट्रीज़ को अप्रूवल लेने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, लेकिन जो गवर्नमेंट रूट होता है वहाँ पर दोस्तों कंपनीज को आगे बढ़ने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट के अप्रूवल के बगैर वो कंपनीज भारत में आकर के निवेश नहीं कर सकती हैं। जो होता है दोस्तों गवर्नमेंट रूट, उसमें इंडिया ने एक छोटा सा क्लॉज ऐड कर दिया। इंडिया ने कहा कोई भी ऐसा देश जिसका इंडिया के साथ लैंड बॉर्डर लगता है, और ऑब्वियसली अब लैंड बॉर्डर वाले देश कौन से कौन से हैं, china, बांग्लादेश, पाकिस्तान, नेपाल, ये सारे के सारे जो देश जिनका हमारे साथ लैंड बॉर्डर टच होता है, ये केवल और केवल गवर्नमेंट रूट के तहत ही निवेश को यहाँ पर कर पाएंगे। मायने ये वाली जो कंट्रीज़ हैं इनका निवेश तभी हो पाएगा जब सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पर बेसिकली अप्रूवल दे देगी। ऑब्वियस सी बात थी कि इसका सबसे बड़ा इम्पैक्ट होने वाला था china के ऊपर, और इंडिया ने इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए कि हमें china को ही टारगेट करना है, इसीलिए इस पॉलिसी को यहाँ पर लॉन्च किया था। अब दोस्तों क्या होता है, china के द्वारा रिसेंटली जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का तीसरा कार्यकाल शुरू हुआ, china ने उनको कंग्रेचुलेट किया और साथ में उनकी जो प्रवक्ता हैं उन्होंने साथ में ये भी कहा हम उम्मीद करते हैं कि हमारा जो भी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट्स को लेकर प्रॉब्लम्स चल रही हैं वो सॉर्ट आउट हो सकें। आपको वैसे बताना चाहूँगा सेम तरह की रिक्वेस्ट china पहले दिसंबर के महीने में कर चुकी है, दिसंबर दो हज़ार तेईस में। सिमिलर टाइप की रिक्वेस्ट china फरवरी दो हज़ार चौबीस के महीने में भी कर चुकी है। तब भी china ने यही कहा था कि हम लोग चाहते हैं कि भारत जो है वो हमारी कंपनीज को इंडिया में आने दे और उनको इन्वेस्ट और ऑपरेट करने दे। लेकिन दोस्तों इंडिया ने साफ साफ यहाँ पर पहले भी क्लियर किया था, पहले इंडिया ने कहा था चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट्स की जो हमने स्क्रूटिनी बढ़ाई है उनको रिलैक्स तभी किया जाएगा अगर दोनों देशों के बीच में जो बॉर्डर है वो यहाँ पर पीसफुल रहेगा। उस समय ये बात इंडिया के जाने माने top industrial policy bureaucrat Rajesh Kumar Singh ji के द्वारा कही गई थी और उन्होंने भी उस टाइम पे यही कहा था कि देखिए जो इन्वेस्टमेंट साइड है वो तभी ठीक हो सकती है जब हमारे बॉर्डर इश्यूज़ को यहाँ पे सॉल्व किया जाएगा। इन्होंने साफ साफ बोला था on the investment side if things go well I am sure we can resume the normal business. और इस बार भी जो हमारे मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के प्रवक्ता हैं उन्होंने भी यहाँ पर यही कहा, you can not have somebody nibbling at your border while at the same time having red carpet treatment for investments from there. यानी कि इंडिया का जो स्टैंड है वो यहाँ पर बड़ा ही क्लियर है कि देखिए जब तक हमारी जो वो प्रॉब्लम्स हैं वो यहाँ पर सॉल्व नहीं होती हैं, उनको हम एक तरफ नहीं करते हैं, तब तक हम लोग ऑब्वियसली चाइना से जो इन्वेस्टमेंट्स हैं उनको यहाँ पर अलाउ नहीं कर सकते हैं। इनफैक्ट अगर आप देखें जब चाइना ने पिछले छः महीने के अंदर ये रिक्वेस्ट को तीन बार किया है, उस दौरान भी दोस्तों चाइना के द्वारा सिमिलर टाइप की एक प्रॉब्लम क्रिएट करने की कोशिश करी गई है। गलवान वैली के बाद उन्होंने वहीं पर एल ए सी के ऊपर और भी इंडियन आर्मी की पोस्ट हैं जिनको कि कैप्चर करने का प्रयास किया गया और ये धीरे धीरे बातें सामने आ रही हैं। और यही चीज़ को देखकर बहुत सरप्राइजिंग लगता है कि एक तरफ आप लोग इन्वेस्टमेंट्स की बात करते हैं, एक तरफ आप लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि आपकी जो कंपनियां हैं उनके लिए भारत अपने गेट्स ओपन करे, उनकी इन्वेस्टमेंट्स के लिए हम लोग यहाँ पे अलाउंस दें, लेकिन at the same time border को लेकर आप लोग हमसे बातचीत करने को तैयार नहीं हैं। तो ये क्लियरली चाइना के द्वारा यहाँ पर अपनी हिपोक्रेसी को शोकेस किया जा रहा है। बाकी आप लोग क्या सोचते हैं हमें डेफिनेटली बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले दोस्तों बताना चाहूँगा कि दो हज़ार तेईस के एग्जामिनेशन में Unacademy के लर्नर्स के द्वारा बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस करके दिखाया गया है। टॉप टेन में चार लर्नर्स, पूरी लिस्ट में तीन सौ से भी अधिक लर्नर्स ऐसे थे जो कि Unacademy के साथ जुड़ करके अपनी तैयारी कर रहे थे। आप भी अपनी तैयारी हमारे साथ जुड़ करके शुरू कर सकते हैं। हमारे एक्सक्लूसिव ऑफलाइन सेंटर्स नई दिल्ली के करोलबाग में, नई दिल्ली के मुखर्जी नगर में, उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में आ चुके हैं और इन सभी सेंटर्स में हम लोग आपके लिए फाउंडेशन जी एस कोर्सेज लेकर आए हैं for two thousand twenty five and two thousand twenty six. इतना ही नहीं, इन जी एस कोर्सेज के साथ साथ जो बाकी ऑफरिंग्स हैं वो कम्प्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट दी जा रही हैं, जिसमें कि C SAT, essay writing, current affairs coverage, test series, educator interaction, one is to one mentorship, ये सभी चीज़ें आपको totally free of cost available करवाई जा रही हैं। फिर भी कोई डाउट है सेंटर को विजिट कर सकते हैं या फिर नीचे दिए गए फ़ोन नंबर्स पर फ़ोन भी कर सकते हैं और आपको एक डेडिकेटेड काउंसलर एलोकेट किया जाएगा जो कि आपकी सभी डाउट्स को सॉल्व कर देगा। Thank you so much for listening. Stay tuned and stay.